यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है 35 दिन एक प्रभाव शाली व्यक्ति कैसे बना जाए जॉन मैक्सवेल लिखते हैं लीडर्शिप एक प्रभाव है जिनकी संस्था ने पूरी दुनिया में 10 लाख से भी जादा लीडर्स को प्रसिक्षित किया है यह बताते हैं कि समाज शास्त्रियों के अनुसार सबसे ज़्यादा अंतरमुखी व्यक्ति भी अपने जीवन काल में 10,000 से ज़्यादा लोगों को प्रभावित करेगा एक तरह से केवल एक ही लीडर होता है हमारे समाज के नए नियम के पाठ्यांश में इशू कहते हैं तुम्हारा एक ही गुरु है मसी दूसरी तरफ हर एक मसी को एक लीडर बुलाया जाता है इस धारना से कि दूसरे लोग आपको एक उदाहरन रूप में देखेंगे अलग-अलग तरह से दूसरों पर आपका प्रभाव पड़ता है दूसरों को प्रभावित करने के लिए परमेश्वर द्वारा आपको बुलाया जाना एक स्वाभाग्य की बात है लेकिन इसमें बहुत बड़ी जिम्यदारी है भजन सहीता 18 का 25 से 36 तक आत्मविश्वास दाउद एक ऐसे लीडर थे जिसमें आत्मविश्वास था मगर यहां आत्मविश्वास नहीं बलकि परमेश्वर में विश्वास था क्योंकि तेरी सहायता से मैं सेना पर धावा करता हूं और अपने परमेश्वर की सहायता से शहरपना को लांग जाता हूं दाउद जान जाते हैं कि उन्हें परमेश्वर की सहायता इन बातों के लिए चाहिए नमबर एक, सुरक्षा, वह अपने सब शरनागतों की ढाल है तुने मुझको अपने बचाओं की ढाल दी है नमबर दो, ताकत के लिए यह वही इश्वर है जो सामर्त से मेरा कटिबंद बांधता है और मेरे मार्ग को सिध्ध करता है वही मेरे पैरों को हिरनियों के पैरों के समान बनाता है और मुझे मेरे उंचे स्थानों पर खड़ा करता है नमबर तीन, प्रसिक्षन के लिए वह मेरे हाथों को युद्ध करना सिखाता है मैं इस भजन को सन 1992 में पढ़ रहा था और इस वचन ने मुझे यहाँ एहसास दिलाया कि प्रतियक अलफा के शुरू होने से पहले हमें लीडर्स को छोटे समू के आयुजकों को और सहकर्मियों को प्रसिक्षित करना चाहिए यह अलफा ट्रेनिंग का मूल था नमबर चार मार्ग दर्शन के लिए तू ही मेरे दीपक को जलाता है मेरा परमेश्वर यहुआ मेरे अंधियारे को उजियाला कर देता है इश्वर का मार्ग सच्चाई यहुआ का वचन ताया हुआ है प्रभू मुझे आपकी मदद चाहिए मैं आपसे सुरक्षा, सामर्थ और मार्ग दर्शन पाने के लिए प्रार्थना करता हूँ मुझे अपने सिद्ध मार्ग पर चलाईए नयानियम मती 23 के 1 से 49 तक चरित्र इश्व अपने दिनों के धार्मिक गुरुओं पर कड़े शब्दों में आलोचना करते हैं हे सापों, हे कैरेतों के बच्चों इस भाषा ने लोगों को पूरी तरह से धका पहुँचाया अब शास्त्रियों और फरीसियों के बारे में हमारी कल्पना पूरी तरह से अलग है जिस तरह से वे उस समय बरताव करते थे वे लोग अत्यधिक सम्माननीय और आदरनीय लोग थे शास्त्री वकील हुआ करते थे उन्होंने कानून को संरक्षित किया था और उनका अर्थ बतलाया था उन्हें नियायधिश के रूप में कारे करने का अधिकार प्राप्त था काफी अधियन करने के बाद उन्हें नियुक्त किया जाता था वे लोग गुरु थे और उनके आसपास चेले जमा हुआ करते थे फरीसी जनसाधरन लोग थे वे मध्यम वर्ग से हुआ करते थे सदूकियों के विपरीत जो की ज्यादा वैभयवशाली होते थे धार्मिकता के कारण वे ज्यादा आधरनी होते थे उन्होंने अक्सर प्रार्थना और उपवास किया था, उन्होंने सभाओं में भाग लिया था, वे नियमित रूप से दान किया करते थे, उन्होंने खराई और नैतिक जीवन जिया, उनका समाज में बहुत बड़ा प्रभाव था, साधरन लोगों द्वारा उनकी काफी क्योंकि वे कहते तो हैं, पर करते नहीं, अच्छे प्रभावशाली व्यक्ति बनने के लिए, ईश्यू के साथ शौक हमें साथ अच्छे गुण विकसित करने के लिए प्रेरीत करते हैं, नमबर एक, सच्चाई, धार्मिक गुरुओं के कपटी होने के कारण इश्यू उनक क्योंकि वे कहते तो हैं, पर करते नहीं, वे एक ऐसे बोज को जिन को उठाना कठिन हैं, बांध कर उन्हें मनुष्यों के कंधों पर रखते हैं, परन्तु आप उन्हें अपनी अंगुली से भी सरकाना नहीं चाहते, सच्चाई इसके विप्रीत है, इसका मतलब है कि वही क करना जिसका आप प्रचार करते हैं, और इस बात का ध्यान रखना कि आपके शब्द लोगों को उठाएं, ना कि उन्हें दोश और अन्य बोज के तले दबा दे। परमेशर के साथ प्रामानिक निजी जीवन बिताने का प्रयास करें। इशु कहते हैं, जो कोई अपने आपको बड़ा मानेगा, वह छोटा किया जाएगा, और जो कोई अपने आपको छोटा बनाएगा, वह बड़ा किया जाएगा। दूसरों के लिए मारग में रुकावट पैदा करने के लिए इशु धरम गुरुओं की आलोचना करते हैं। तुम मनुशियों के विरोध में स्वर्ग के राजिका द्वार बंद करते हो, न तो आप ही उसमें प्रवेश करते हो, और न उसमें प्रवेश करने वाले को प्रवेश करने देते हो। लीडर्स की भावना इसके ठीक विप्रीत होनी चाहिए, जो हर एक व्यक्ती के लिए खुला हो और उसका स्वागत करे। इशु स्वयम करुणा का उधारन स्थापित करते हैं, वो कहते हैं, हे यरुशलेम, हे यरुशलेम, कितनी ही बार मैंने चाहा कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखों के नीचे इखटा करती है, वैसे ही मैं भी तुम्हारे बालकों को इखटा कर लूँ, पर पुर्ण तरीके से बाल की खाल खीचना, वे आख का लठा नहीं देख पाते थे, आपको महतुपूर्ण मुद्दों पर ध्यान के इंद्रित करना चाहिए, परमेश्वर के दर्शन के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, और इससे भटकना नहीं चाहिए, परमेश्वर से द पकड़े जाना और विधी सम्मत होना टालें, इश्व कहते हैं, हे अंधे अगूओं, तुम मच्छर को तो छान डालते हो, परन्तु उट को निगल जाते हो, बजाए इसके हमें व्यवस्था की गंभीर बातों पर अर्थात नियाय और दया और विश्वास पर ज्यादा ध जियान देना है, अन्याय और गरीभी के विरुद लड़ें, और अपने परिवार वालों और दूसरों के साथ विश्वास युग्यता दिखाएं, नमबर साथ, उदारता, यह लालच और असयमता के विपरीत है, जिसकी इश्व निंदा करते हैं, उनका आंतरिक जीवन, ब बहुत मुश्किल है, यहां ईश्व के शब्द शोक की चरण सीमा है, इस बात को ध्यान में रखना चाहिए, कि ये शब्द साधरन लोगों को नहीं कहे गए थे, इश्व ताकतवर अगूओं के निंदा कर रहे थे, जो खुद को उंचा करने की कोशिश कर रहे थे, और जि इश्व की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, वे इन शब्दों से चुनौती देते हैं, लेकिन यहां चुनौती गलत लोगों की तरफ नहीं होनी चाहिए, इश्व के शब्दों के बारे में विश्माइकारी बात यहां है, कि मानविये रूप से देखा जाए, तो वह बड़ी कमजोर स्थिती में थे, और फिर भी वहां अपने दिनों में अधिकार जमाने से नहीं डरे, प्रभू मुझे उन समयों के लिक्षमा कीजिए, जब मैं इन शेत्रों में असफल हुआ था, मुझे सच्चाई, प्रमानिकता, नमृता, करुणा, दर्शन, केंदृत और उदार्ता का जीवन जीने में मेरी मदद कीजिए, जिस तरह से इश्यू अपने शहर के बारे में चिंतित थे, उसी तरह से मुझे भी चिंता करने में मदद कीजिए पुराना निया, अयूब, 33 का 1 से 34 के 37 तक, आलोचना जैसा की रिक वारन ने बताया है, अलोचना एक प्रभाव का मूल्य है, जब तक की आप किसी को प्रभावित नहीं करते, कोई भी आपके बारे में चूँचा नहीं कर सकता, लेकिन आपका प्रभाव जितना ज़ादा होगा, आपके पास उतने ही ज़ादा शहर होंगे बेचारा अयूब, जो की अगवाई करने की स्थिति में था, उसे अपने आलोचकों से लगातार कडी निंदा सुननी पड़ी, यह ज्यादा परेशान करने वाली बात है, क्योंकि यह उसके कथित दोस्तों से आई थी, आलोचना हमेशा सबसे ज्यादा दुखदाई होता है जब यह उन लोगों से आती है, जिन हैं आपका मित्र होना चाहिए था, यह बड़े दुख की बात है जब मसीही लीडर्स को आलोचना स्वयम चर्च से मिलती है, उनके कथित दोस्तों से, एलिहू की बातें सुनना अयूब के लिए सच में कष्टप्रद रहा होगा, जो की उससे छोटा था, फिर भी अपने खुद के अनुभव से उसने अयूब से मूर्खता पूर्ण बातें की, मैं तुझे बुद्धी की बात सिखाऊंगा, पर अयूब ग्यान की बातें नहीं कहता और न उसके वचन समझ के साथ होते हैं, और यह परामर्ष देने के लिए क्य ऐसे बहुत से आलुचक, सोच विचार कर कहने और अपने मन की बात सीधाई से प्रगट करने का दावा करते हैं, वह दावा करते हैं कि अन्य लोग उनके साथ सहमत हैं, सब ग्यानी पुरुष वरन जितने बुद्धिमान मेरी सुनते हैं, वे मुझ से कहेंगे कि अयूब ग आलोचना करने की खतरे से सावधान रहें, हलंकि यह बताया जा चुका है कि अब तक किसी भी आलोचक का समारक नहीं बना है, फिर भी यह हम सब को आलोचक बनने की चाहत से नहीं रोक पाता, आप दूसरों के बारे में क्या कहते हैं, उसके प्रती बहुत सावधान रहें, उनके प्रती मुझे बुद्धी और समवेधन शीलता दीजिये, मुझे सच्चे गुरु इश्व मसी पर अपनी नजरें टिकाये रखने में, उनकी प्रभुता के अधीन होने में, उनके आदर्शों का अनुसरन करने में और एक प्रभावशाली व्यक्ती बनने में मेरी मुझे ज्यादा शारिरिक शक्ती नहीं है, मुझे ये सबी वचन अच्चे लगते हैं, बजन सहीता 18-29 में हम पढ़ते हैं, अपने परमेश्वर की सहायता से शहरपना को लांग जाता हूँ, ये वही ईश्वर हैं जो सामर से मेरा कटी बंद बानता है, पद 32, मुझे मेरे उचे स्थानों पर कड़ा करता है, पद 33, वो मेरे हातों को युद्ध करना सिकाता है, पद 34, तूने मुझे को अपने बचाओ की डाल दी है, पद 35, तू अपने दाहिने हाथ से मुझे संबाले हुए है, पद 35, जब मैं ठका हुआ मैसूस करती हूँ, शारिरिक रूप से उपर नहीं, तो ये शब्द मुझे सच में प्रोच साहित करते हैं, आज का वच्चन, ये वही ईश्वर हैं, जो सामर्त से मेरा कटी बंद बानता है, और मेरे मार्ग को सिद्ध करता है, बजन सहीता 18 का 32